जी जनाब, Sound Waves. बच्चे कह रहे हैं कि सर आपने बताया तो था कि साउंड वेव की नेचर क्या होती है, it is longitudinal wave. आपने बताया नहीं सर कि साउंड वेव होती क्या है। साउंड वेव क्या होती है? साउंड वेव भी डिस्टर्बेंस है जो एनर्जी ट्रांसफर करती है in the form of longitudinal wave. Sound wave की डेफिनेशन को पूछी नहीं है, लेकिन एक स्टूडेंट मुझसे क्वेश्चन कर रहा था कि sir what is the definition of sound wave. Sound wave is a form of energy transfer, ठीक है, जिसमें एनर्जी ट्रांसफर होती है through electromagnetic wave in a medium. तो sound wave is a form of energy that is transferred from one point to another as longitudinal wave. अगर साउंड की डेफिनेशन हो तो वो ये होनी चाहिए, A sound wave is a form of energy that is transferred from one point to another in the form of longitudinal wave in a medium. Sound waves. और फिर क्या था? They are produced by vibrating body. They are mechanical in nature. जब कोई चीज वाइब्रेट करती है तो क्या होता है? चल पड़ा, हम्म, पता नहीं बेटा, पॉज हो गई थी वीडियो खुद ही, पता नहीं कहाँ थी हम जब पॉज हुई तो। सो सुन लो please, how the sound waves are produced. Sound waves are produced by vibrating body. जब कोई चीज़ वाइब्रेट कर रही होती है तो एयर में कंप्रेशन रेयरफैक्शन बनाती जाती है। कंप्रेशन रेयरफैक्शन, देखो हमने बात की थी, ये ट्यूनिंग फॉर्क है और ये एयर की लेयर्स हैं, ये लेयर्स ऑफ एयर हैं। जब ये वाइब्रेट करेगा, जब सी पॉइंट पर आएगा तो इन वाली लेयर्स को क्या कर देगा, इन वाली लेयर्स को कंप्रेस कर देगा। ये देखो कंप्रेस हो गई हैं। जब ये वापस जाएगा थर्ड पोजीशन पे आएगा तो ये जो लेयर कंप्रेस थी एक्सपेंड होगी, आगे वाली लेयर्स कंप्रेस हो जाएंगी और यहाँ पे रेयरफैक्शन बन जाएगा। अच्छा, फिर ये जो कंप्रेशन वाली लेयर्स हैं इन्होंने एक्सपेंड होना है दोनों तरफ और ये इसने वापस आना है। देखो ये ट्यूनिंग फॉर्क ने यहाँ पे आना है। जब ट्यूनिंग फॉर्क वापस आएगा और ये वापस आएगा तो ये रेयरफैक्शन वाली जगह पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे कंप्रेशन बन जाएगा और ये आगे कंप्रेशन ट्रांसफर हो जाएगा और ये वाइब्रेट करता रहेगा तो कंप्रेशन रेयरफैक्शन आगे जाता रहेगा। ये मैंने लिख दी थी यहाँ पे। डायग्राम वन, ये डायग्राम वन के साथ रिलेटेड है, ये डायग्राम टू से रिलेटेड है, ये डायग्राम थ्री एंड फोर से रिलेटेड है, ये थ्री से रिलेटेड है। क्या कहता है? Layers of air are in undisturbed position. ये लेयर्स ऑफ एयर हैं, जब साउंड नहीं है तो अनडिस्टर्ब्ड है, उनमें गैप ना कम है ना ये ज़्यादा है, ना कंप्रेशन है ना रेयरफैक्शन है, नॉर्मल प्रेशर है, नॉर्मल प्रेशर। यहाँ पे देखो, यहाँ पे अच्छा, when the prong, prong होती है ये जिसके, इसकी जो टांगे होती है ना, ये इनको प्रोंग्स कहते हैं। ट्यूनिंग फॉर्क की जो ये जो हिल रही होती है ना, इसको बोलते हैं prongs. When the prongs of prongs push outwards a region of compression is produced. जब ये आउटवर्ड जाता है, ये इस तरफ को जाता है तो ये कंप्रेशन बन जाता है। When the prongs move inwards a region of rarefaction is produced. जब ये इनवर्ड जाएगा, इनवर्ड यूं वापस आएगा, इनवर्ड आएंगे तो ये क्या हो जाएंगे, यहाँ पे रेयरफैक्शन बन जाएंगे। यहाँ पे क्या बन जाएंगे, ये नजर नहीं आ रहा, ये रेयरफैक्शन बन जाएंगे। पहले कंप्रेशन था, अब रेयरफैक्शन बन गया और आगे कंप्रेशन फॉरवर्ड हो जाएगा। फिर When the prongs move inward हो गया, the prongs continue to move and a series of compression and rarefaction are set up. ये आगे पीछे होता रहता है और उससे कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन बनते हैं, वेरिएशन इन प्रेशर बनता है। साउंड वेव होता क्या है? कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन। किसी चीज के वाइब्रेट होने से क्या होगा? सराउंडिंग एयर में कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन बन जाएंगे, सराउंडिंग एयर में कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन बन जाएंगे, वेरिएशन इन प्रेशर बन जाएगा, high pressure region compression, low pressure region rarefaction बन जाएगा। क्लियर? और अगर एयर मॉलिक्यूल्स को देखोगे तो इस तरह नजर आएंगे। ये देखो कंप्रेशन है, ये रेयरफैक्शन है, ये कंप्रेशन है, ये रेयरफैक्शन है, ये कंप्रेशन है, ये रेयरफैक्शन है, ऐसे। गेट it? ये हमने पढ़ा था how the sound wave, how the propagation of sound wave, sound wave कैसे ट्रेवल करती है। बेटा रिवाइज करा रहा हूं, ये आपने पढ़ा था, मैंने एक और तरीके से लिख दिया आपको ताकि समझ आ जाए। फिर बेटा आज का काम क्या है?
Sir, is this slide of propagation of sound waves?
ji जी जी बिल्कुल, ये प्रोपगेशन ऑफ साउंड वेव है, travelling of sound wave, propagation of sound wave है। हमने की थी लास्ट टाइम, मैंने आपको बताई थी, और स्लाइड थी वो, और मक-, काम यही था, लेकिन ये मुझे ज़्यादा अच्छी लगी तो मैं ये भी बता दूं, इससे रिवाइज हो जाए आपको। Now listen to me please, आज का काम क्या है? आज का काम ये है, sound waves are mechanical in nature. Next point लिखिए, they are mechanical in nature, they require a medium to travel, sound can not pass through vacuum. लिखिए, sound waves are mechanical in nature, sound waves are mechanical in nature, they require a medium to travel. Sound waves are mechanical in nature, they require a medium to travel. Sound cannot pass through vacuum, it cannot pass through vacuum, vacuum से नहीं जा सकती। लिख लिया, sound waves are mechanical in nature. आज का काम पहले तो रिवाइज कर रहे थे ना, they require a medium to travel. हाँ, एक और चीज भी मैंने आपको बताई थी, every vibrating body produces sound, और हमें हर साउंड सुनाई नहीं देती, हमें वही सुनाई देंगी जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 से 20 किलो हर्ट्ज तक होगी, हमें ऑडिबल रेंज सुनाई देगी, ऑडिबल से कम इंफ्रा साउंड भी नहीं सुनाई देगी, ऑडिबल से ज्यादा अल्ट्रा साउंड भी नहीं सुनाई देगी। इसकी बाद में बात करेंगे डिटेल में। अच्छा बेटा, अब ये एक्सपेरिमेंट है जो प्रूव करता है कि साउंड जो है ना वो वैक्यूम से नहीं गुजर सकती। उसके लिए हमें अपरेटस चाहिए एक्सपेरिमेंट के लिए। Can sound travel in vacuum? तो आंसर क्या है? नो। इसकी वेरिफिकेशन क्या है? बेल जार एक्सपेरिमेंट। ये बेल जार एक्सपेरिमेंट है, it is a bell jar experiment. Bell jar experiment क्या है? एक जार होता है इस तरह का, हम इसके अंदर you know हम हैंग करते हैं एक बेल कनेक्टिंग वायर्स के थ्रू। ये बेल है, बेल का कनेक्शन है, और ये वै-, इसके अंदर एयर निकालने के लिए ना वैक्यूम पंप लग सकता है यहाँ पे, ताकि एयर निकल जाए। अभी इसके अंदर एयर है, When there is air inside the bell, the sound of ringing bell can be heard outside the jar. जब आप ये स्विच ऑन करेंगे ना, इस स्विच को ऑन करेंगे तो ये हैमर इसको टक्कर मारेगा, स्ट्राइकर बेल को टक्कर मारेगा, तो बेल आपको नजर आएगी और उसकी आवाज़ भी आएगी। बेल की हैमर टक्कर मारते हुए नजर आएगी और उसकी आवाज़ आएगी। अभी इसके अंदर एयर है, एयर है, बेल जार। अब मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे वैक्यूम पंप लगा दूंगा। क्या लगा दूंगा? Vacuum pump, which will pull the air outside the jar. Vacuum pump air को बाहर निकाल देगा। देखो मैंने यहां पे वैक्यूम पंप लगा दिया, समझो ये वैक्यूम पंप है, डब्बा है ये वैक्यूम पंप। वैक्यूम पंप ने एयर निकाल दी, एयर निकलती जा रही है, स्विच ऑन कर दिए। When the electric bell is on and the vacuum pump is off, you will hear the bell. जब एयर है तो आपको इसकी आवाज आएगी। अब आप इसको ऑन करें, वैक्यूम पंप को, वैक्यूम पंप को ऑन करें, it will pull the air outside the jar. वो सॉरी Ji
Question sir. Why does sound not cross in space?
हाँ बताता हूँ। हाँ जी बेटा, साउंड को वेरिएशन इन प्रेशर क्रिएट करना होता है ना, प्रेशर मॉलिक्यूल्स की वजह से होता है, मॉलिक्यूल्स के बम्बार्डमेंट की वजह से होता है। जब मॉलिक्यूल्स होंगे ही नहीं तो प्रेशर कहां से आएगा, तो वे प्रेशर वेरी कैसे करेगा? साउंड वेव को मीडियम चाहिए, साउंड वेव को कंप्रेशंस बनाने हैं, रेयरफैक्शंस बनाने हैं। कंप्रेशन मॉलिक्यूल्स को कंप्रेस करना है, मॉलिक्यूल्स को एक्सपेंड करना है। जब मॉलिक्यूल्स ही नहीं होंगे तो साउंड नहीं जाएगी। पहले एक्सपेरिमेंट देख लें, ये बेल जार है, जब यहाँ पे एयर है तो रिंगिंग बेल की आवाज हमें बाहर आ रही है। अब मैंने क्या किया, वैक्यूम पंप ऑन कर दिया, वैक्यूम पंप ने एयर निकाल दी। जैसे जैसे एयर बाहर जाती जाएगी क्या होता जाएगा, आपको जो बाहर आवाज आ रही है उसकी इंटेंसिटी कम होती जाएगी, वो क्वाइटर होती जाएगी, सॉफ्टर होती जाएगी, और जब यहाँ पे पूरी वैक्यूम आ जाएगी तो आपको आवाज ही नहीं आएगी। तो ये लिखने हैं आपने, when electric bell is on and vacuum pump is off, when there is air inside the jar, you will hear the bell. When the vacuum pump is attached to the bell jar, it is turned on, the intensity of the sound outside the jar decreases, and when there is complete vacuum in the bell jar, no sound will be heard outside the jar. When there is air, when all air is pumped out, the bell jar becomes a vacuum. Now it is proved that sound requires a medium. तो बेटा ये आपने कॉपी करना है, लिखिए बेल जार एक्सपेरिमेंट, ये डायग्राम बनाइए, प्लीज मेक द डायग्राम और कॉपी करें। जी जाजिद पूछ रहे हैं कि हम क्यों नहीं सुन सकते 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर वाली साउंड। बेटा ह्यूमन बीइंग की लिमिटेशंस हैं। ईयर ड्रम की हम सेंसेशन कहाँ तक डिटेक्ट कर सकते हैं? ट्वेंटी हर्ट्ज से कम वाली वाइब्रेशन को डिटेक्ट नहीं कर सकते। ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा इतनी तेज़ हो जाती है कि हम उसको डिटेक्ट नहीं कर सकते। जैसे कि आपको नहीं पता कि हम स्टॉप वॉच से टाइम नहीं ले सकते, रिएक्शन टाइम होता है कोई पॉइंट वन सेकेंड, उससे अर्ली हम नहीं देख सकते। इसी तरीके से हमारी लिमिटेशंस है, हम हर फ्रीक्वेंसी को देख भी नहीं सकते, हम सिर्फ विजिबल लाइट को देख सकते हैं। We can not see infrared, we can not see ultraviolet. तो अल्लाह मियाँ ने, हमारे क्रिएटर ने जो हमें बनाया हुआ ऐसे ही बनाया हुआ है कि हम इतनी फ्रीक्वेंसी सुन सकते हैं, इससे ज़्यादा वाइब्रेशन को हम सेंस नहीं कर सकते, ठीक है। वरना तो हम सुपरमैन हो जाते ना, हर फ्रीक्वेंसी को सुन सकते, हर फ्रीक्वेंसी को देख सकते। ऐसा नहीं है, हमारी लिमिटेशंस हैं। एनिमल्स की ज़्यादा होती है रेंज। बैट जो होती है ना, बैट, वो तो अल्ट्रासाउंड को कम्युनिकेट करती है, बैट। अच्छा भाई, तो लिख लें आप, ये बेल जार है, ये बेल बना दें रफ सी, bell, connecting wires, bell jar. तो क्या है बेटा, when there is air inside the bell jar, the ringing and bell can be heard outside the jar. जब एयर है, ये लिख लें प्लीज जल्दी से। When electric bell is on and vacuum pump is off, you will hear the bell. Ringing bell can be heard outside the jar. जब एयर है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? When the vacuum pump is attached to the bell jar and it is turned on, the intensity of sound outside the bell jar decreases. And when there is complete vacuum in the bell jar, no sound will be heard outside the jar. ये रेड वाला मिटा दूं मैं, या हमें वैक्यूम पंप लगाना है नीचे। हरिया मेरा बेटा, हरिया प्लीज जल्दी से कॉपी कर लें यार। तो जब सारी एयर निकल गई है, बाहर आवाज नहीं आ रही, इसका क्या मतलब है? Sound requires a medium to travel. Air थी तो साउंड आ रही थी, एयर नहीं है तो साउंड नहीं आ रही। मतलब sound waves are mechanical in nature, ये बता रहा है। क्या कह रहे हैं?
Diagram will take some time to draw neatly.
अच्छा ठीक है अबीर बना लो।
Sir, we are unable to copy, so please take a side.
Okay okay. <laughs> और हम साइड, आदम साइड पे हो गया हूँ बेटा मैं। अबीर मेरा बेटा जल्दी से बना लें। वैक्यूम बॉम्ब नहीं, वैक्यूम पंप उल्लू।
Done, sir.
जबरदस्त अहमद, जल्दी मेरा बेटा, जल्दी मेरा बेटा, फास्ट तो लो।
पढ़ा नहीं जा रहा तो ये पावर सप्लाई है बेल को ऑन करने के लिए। रिमोट कंट्रोल बेल भी यूज कर सकते हैं आप। Striker, bell, bell jar, vacuum. Remote control कैसे चलता है? इंफ्रारेड रेडिएशन, वो गुजर सकती है वैक्यूम से। बेटा वेट कर रहा हूँ, बहुत देर लगा रहे हो आप मेरा बेटा, प्लीज हरी आप। देखो चार तो लाइनें हैं, यूँ बनाना है नीचे, ये बना लेना है, यहाँ पे गैप दिखा देना है और यहाँ पे बेल हैंग कर लेनी है। हाँ नीट नहीं बनी ऑब्वियसली। <laughs> सही है, तुम नीट बना रहे हो, मिटा रहा हूँ मैं, शर्मिंदगी हो रही है जी। जो करता जाता है वो डन लिखता जाए प्लीज कमेंट्स में। सिंपल है यार, जब बेल जार में एयर है तो बाहर साउंड आ रही है, जब एयर नहीं है तो बाहर साउंड नहीं आ रही। एयर को कैसे निकाला? Vacuum pump. Vacuum pump air को पुल आउट कर देगा, तो जब एयर नहीं रहेगी तो यहाँ पे मीडियम नहीं रहेंगे तो साउंड नहीं आएगी। जी
Sound is produced by vibrating particles. There are no particles in space, so no sound.
जी बिल्कुल
Sir, then we people take in space.
Tahira, बिल्कुल ऐसा ही है। साउंड जो है ना वाइब्रेशन से पैदा होती है मीडियम की, और मीडियम नहीं होगा तो साउंड नहीं होगी।
Sir, then who people take in space?
Sir why people talk in space? कहीं भी नहीं करते यार। स्पेस में कैसे बोलते हैं? स्पेस में तो नहीं बोलते। वो स्पेस में बोलने के लिए क्या यूज़ करते हैं? रेडियो सिग्नल्स, रेडियो वेव्स जो होती हैं। और वो जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं उनका प्रॉपर वो यूनिफॉर्म होता है ना, उसमें एयर भरी होती है। एस्ट्रोनॉट अगर उसका यूनिफॉर्म खुल जाएगा फुटबॉल की तरह एक्सपेंड होकर बर्स्ट हो जाएगा।
Question do you do we hear sounds due to change in air pressure?
Sorry एक मिनट पढ़ने पढ़ने दो मुझे। अबीर क्या कह रहे हैं?
Do we hear do we hear due to change in
Do we hear sound due to changes in air pressure? बिल्कुल सही है, चेंजेस इन एयर प्रेशर होते हैं ना। कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन क्या है? वेरिएशन इन प्रेशर। ये हमारे ईयर ड्रम को वाइब्रेट कराते हैं, लेकिन इसकी फ्रीक्वेंसी उतनी होनी चाहिए कि ऑडिबल रेंज में हो। ठीक है मेरा बेटा, तो अब आपने कर लिया होगा मेरा बेटा, प्लीज अब बस करो। हाँ जी, नेक्स्ट क्या है? तो हमें पता चल गया कि साउंड वेव को मीडियम चाहिए। मीडियम होगा तो साउंड वेव ट्रेवल करेगी, मीडियम नहीं होगा तो साउंड वेव ट्रेवल नहीं करेगी। देखो मेरी बात सुनो, आपको पता है सन पे हाइड्रोजन बॉम्ब एक्सप्लोजन हो रहे हैं। सन के ऊपर एनर्जी कैसे आ रही है, स्टार से एनर्जी कैसे आ रही है, लाइट कैसे आ रही है, उस पर हाइड्रोजन बॉम्ब फ्यूजन रिएक्शन हो रहा है, हाइड्रोजन बॉम्ब एक्सप्लोजन हो रहे हैं। अच्छा, अगर सन और अर्थ के दरमियान मीडियम होता सपोज, तो क्या पता सन के एक्सप्लोजन यहाँ तक सुनाई देते। इतने स्ट्रॉन्ग एक्सप्लोजन हैं, जितनी इतनी ज़्यादा एनर्जी आ रही है कि सिर्फ अर्थ तक कितनी पहुँच रही है। तो सन की एनर्जी सिर्फ अर्थ तक तो नहीं आ रही ना, चारों तरफ जा रही होगी ना। अर्थ तो बहुत थोड़ा सा पार्ट इंटरसेक्ट कर रहा है, तो सन कितनी एनर्जी रेडिएट आउट कर रहा है, कितने जोर से एक्सप्लोजन हो रहे होंगे वहां पे, और सन यहाँ से कितना दूर है।
तो बेटा, अगर सन और अर्थ के दरमियान वैक्यूम ना होता, मीडियम होता, स्पेस ना होती, एयर होती, कोई चीज़ होता, तो क्या पता सन के एक्सप्लोजन यहाँ भी सुनाई देते। इसीलिए शायद अल्लाह मियाँ ने वैक्यूम डाला हुआ है ताकि वहाँ के एक्सप्लोजन यहाँ ना आ सके। अच्छा बेटा, तो sound can pass through a medium, vacuum से नहीं गुजर सकती। साउंड एयर में से भी गुजर सकती है, साउंड पानी में से भी गुजर सकती है, साउंड सॉलिड में से भी गुजर सकती है। साउंड कैन पास थ्रू, ठीक है। Sound can not pass through vacuum, sound needs a medium. Sound can pass through air, air में इसकी स्पीड इतनी होती है। Sound can pass through water, water में स्पीड ज्यादा होती है। Sound can pass through concrete, solids, concrete में स्पीड कितनी होती है? 5000 मीटर पर सेकेंड। तो साउंड जो है ना वो एयर में भी जा सकती है, पानी में भी जा सकती है, कंक्रीट में भी जा सकती है, आयरन में भी जा सकती है। तो सबसे कम स्पीड एयर में होती है, उससे ज्यादा स्पीड लिक्विड्स में होती है, उससे ज्यादा स्पीड सॉलिड्स में होती है। तो बेटा लिख लें, sound can pass through solids, liquids and gases. Air में स्पीड 330, वाटर में स्पीड 1500 मीटर पर सेकेंड और कंक्रीट में स्पीड 5000 मीटर पर सेकेंड। लिख लें आप, sound can pass through gases, liquids and solids. Gases में पास कर सकती है साउंड। कोई एग्जांपल तो जो प्रूव करे कि साउंड गैस में ट्रेवल कर रही है। यार जो हम आपस में एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं फेस टू फेस, तो एयर में जा रही होती है ना। कोई एग्जांपल दो कि साउंड पानी से गुजर सकती है। पानी में आपको पता है ये जो, ये जो शार्क्स होती हैं, ये जो व्हेल्स होती हैं, सॉरी, ये अल्ट्रासाउंड में कम्युनिकेट करती है। और वैसे भी स्विमिंग पूल में आप पत्थर लें और डाल दें नीचे, जब वो बॉटम पे टक्कर मारेगा आपको पानी के बाहर भी आवाज़ आएगी। तो साउंड पानी से ट्रेवल करके आ रही है। सॉलिड में ट्रेवल करती है। अब तो बॉल पॉइंट को यूं रखें, यूं कान के पास और यूं यूं करें, इसको खारिश करें, आपको आवाज़ आएगी। Sound can pass through solids, sound can pass through solids. हाँ, हम जब छोटे होते थे ना, हमारा घर जो था रोले, रेलवे स्कीम में था, रेलवे ट्रैक के पास। ट्रेन जाया करती थी तो घर में जलजला भी आता है हर वक्त। जब ट्रेन का बड़ी भारी होती है ना तो घर हिलता भी है। तो क्या होता है, बहुत छोटे छोटे होते थे, पाँच पाँच छः छः साल के होते होंगे या इससे भी छोटे में भी। तो भी ट्रेन ट्रैक के पास चले जाना, घर वाले मना करते थे लेकिन फिर भी हम चले जाया करते छुप छुपा के। अच्छा, फिर क्या करते थे, ट्रेन अभी नहीं आ रही ना, ट्रैक है रेलवे ट्रैक, ट्रेन नहीं आ रही, तो ट्रेन के जो रेल है ना उस पर कान लगा के देखते थे, अगर तो उसे शोर आ रहा है तो मतलब दूर कहीं ट्रेन आ रही है। ट्रेन नज़र नहीं आ रही होती थी, लेकिन अगर उसे नॉइज़ होता था, अगर, अगर तो ट्रैक पे नॉइज़ आ रहा है तो उसका मतलब है ट्रेन आ रही है। मतलब एयर से साउंड नहीं आ रही, हमें ट्रैक में से आ रही होती थी साउंड, तो पता चल जाता कि ट्रेन आ रही है। तो sound can travel through solids, solid से गुजरती है। स्टेथोस्कोप लगाती है ना हमारी बॉडी सेमी सॉलिड, सॉलिड ही समझ लिया है, तो आ, आ रही होती है ना हार्ट बीट की आवाज़, तो वो बॉडी से ट्रेवल करके आती है। तो sound can pass through solids, liquids and gases. सबसे कम स्पीड कहाँ पर है? गैसेस में, ऑलमोस्ट 330 मीटर पर सेकेंड रूम टेम्परेचर के ऊपर। टेम्परेचर चेंज होता है तो स्पीड चेंज हो जाती है।
पानी में स्पीड कितनी? 1500 मीटर पर सेकंड और आयरन में स्पीड कितनी? 5000 मीटर पर सेकंड। जितने मॉलिक्यूल्स इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस स्ट्रांग होती है ना, उतनी स्पीड ज़्यादा होती है। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस स्ट्रांग होती है, उतनी स्पीड ज़्यादा होती है। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस में टेंशन ज़्यादा होती है तो स्पीड ज़्यादा होती है। ये आपके नॉलेज के लिए वैसे बताया, एग्जाम में नहीं पूछेगा आपसे। एयर में 330 रूम टेम्परेचर पे, पानी में इतनी, ये इतनी। आपसे कहता है एयर में स्पीड 320 है तो परेशान ना होना, क्या पता टेम्परेचर कम होगा। ये तो रूम टेम्परेचर पे स्पीड है ना, speed of sound depends on temperature, हमने पढ़ा था। तो सबसे कम किसकी होती है? गैस में होती है, फिर लिक्विड में होती है, फिर सॉलिड में होती है साउंड। जी मेरा बेटा, I hope so आपने कॉपी कर लिया होगा। तो आज हमने क्या पढ़ा कि साउंड को मीडियम चाहिए, साउंड वैक्यूम से पास नहीं कर सकती। और इसके एक्सपेरिमेंट के लिए क्या किया? Bell jar experiment. Bell jar से एयर रिमूव करते रहे, साउंड की इंटेंसिटी कम होती रही, और जब बेल जार में वैक्यूम हो गया तो साउंड आना खत्म हो गई। फिर उन्हें प्रूव हो गया कि साउंड को मीडियम चाहिए। कौन सा मीडियम? सॉलिड भी चलेगा, लिक्विड भी चलेगा, गैस भी चलेगी। सॉलिड में स्पीड 5000 मीटर पर सेकेंड, पानी में स्पीड 1500 मीटर पर सेकेंड, एयर में स्पीड 330। कैसे आई, इसका एक्सपेरिमेंट करेंगे, अभी नहीं कर रहे, थोड़ी देर बाद, मे बी कल या परसों के लेक्चर में। तो हमने साउंड के बारे में पढ़ लिया, जिनको नहीं पता जल्दी से रिवाइज करें, आपको पता होना चाहिए। What is sound wave? Sound wave is a transfer of energy through, through, through longitudinal waves. Sound waves are produced by vibrating bodies. They are longitudinal in nature. They require a medium to travel. जब कोई चीज वाइब्रेट कर रही होती है, it creates variations in pressure, it creates compressions and rarefaction. What are compressions? High pressure regions. What are rarefactions? Low pressure region. The distance between consecutive compressions is wavelength. पता होना चाहिए आपको। अच्छा, फिर हमने क्या पढ़ा? फिर हमने पढ़ा कि साउंड एयर में भी से भी जा सकती है, लिक्विड में से भी जा सकती है, गैसेस में से भी जा सकती है। क्लियर? अब साउंड क्या करती है? जो वेव्स करती हैं, साउंड रिफ्लेक्ट होगी, बाउंस बैक, साउंड रिफ्रैक्ट होगी, बेंड करेगी, साउंड डिफ्रैक्ट होगी। तो हेडिंग लिखिए reflection of sound, reflection of sound. Heading लिखिए रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। क्या होगी reflection of sound? The bouncing back of sound. Heading लिखिए reflection of sound. Sound wave reflect होती है, कहां से रिफ्लेक्ट होती है? हार्ड सरफेसेस से। सॉफ्ट सरफेसेस में एब्जॉर्ब हो जाती है, हार्ड सरफेसेस से रिफ्लेक्ट होती है, हार्ड सरफेसेस से। ये स्पीकर है, ये साउंड वेव जा रही है, ये वॉल है, हार्ड सरफेस है, उससे रिफ्लेक्ट होकर वापस आ रही है। तो what is reflection of sound? लिखिए it is bouncing back of sound.
जी सादी, आप पूछ रहे हैं कि सर सैटेलाइट जो होते हैं वो साउंड को रिकॉर्ड करते हैं। बेटा साउंड Sound wave की फॉर्म में नहीं आ रही होती वहां पे, अगर आ भी रही है रेडियो वेव्स की फॉर्म में आ रही होगी। उन रेडियो वेव्स को हम दोबारा कन्वर्ट कर लेते होंगे साउंड वेव्स के अंदर। साउंड वेव को मीडियम चाहिए। हाँ, अर्थ से जो सैटेलाइट्स होते हैं normally satellite outside the, uh, satellites जो होते हैं वो स्पेस पे रिवॉल्व नहीं कर रहे होते, वहां पे एयर बहुत कम होती है लेकिन होती है। सैटेलाइट पे एयर ड्रैग होती है लेकिन बहुत कम होती है ऑब्वियसली। तो अर्थ से सैटेलाइट तक में भी साउंड पहुंच जाए क्योंकि मीडियम है, लेकिन सन से सैटेलाइट तक साउंड वेव नहीं आ सकती, रेडियो वेव्स पहुंचेंगी, उन रेडियो वेव्स को कन्वर्ट कर लेंगे साउंड वेव्स में, डायरेक्टली नहीं आ सकती बेटा। ताहिरा क्या पूछ रही है?
Why is more speed in denser medium?
Denser medium. बेटा डेंसर मीडियम की बात नहीं कर रहा मैं, डेंसिटी रीजन नहीं है। साउंड की स्पीड लेस डेंस मीडियम में ज्यादा होती है। देखो मेरी बात सुनो, अभी ये कहानी बतानी नहीं थी मैंने आपको। कार्बन डाइऑक्साइड में साउंड स्लो होती है, हीलियम गैस में साउंड फास्ट होती है। हीलियम की डेंसिटी कम है, कार्बन डाइऑक्साइड की ज्यादा है। यहां पे डेंसिटी वाला सीन नहीं है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस का सीन है। सॉलिड में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज्यादा हैं तो स्पीड ज्यादा है, लिक्विड में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कम है, वैन डर वाल फोर्सेस हैं तो स्पीड कम है, गैसेस में और भी कम है। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज्यादा होती है तो टेंशन ज्यादा होती है। डेंसिटी का सीन नहीं है यहाँ पे। लेस डेंस एयर में साउंड फास्ट होती है, मोर डेंस एयर में साउंड जो होती है स्लो होती है। डेंसिटी का सीन नहीं है मेरा बेटा।
Is an
Can sound waves travel in solid? What if what is refracted? Sir, can't sound waves travel in solid? Why it is okay? Why it is reflected? हाँ बेटा देखो मेरी बात सुनो, साउंड को मीडियम चेंज करना पसंद नहीं है। एयर की साउंड बॉडी में बहुत कम आती है, 99% बॉडी से रिफ्लेक्ट हो जाती है। आपको पता है अल्ट्रासाउंड जब बॉडी की करते हैं, ultrasound high frequency sound wave body में पेनिट्रेट करती है, तो अल्ट्रासाउंड प्रॉब को बॉडी से दूर नहीं रखते, बॉडी पे चिपका के रखते हैं और एक जेल कपलिंग मीडियम लगाते हैं ताकि साउंड वेव जेल से बॉडी में एंटर हो जाए। डायरेक्टली साउंड वेव एयर से बॉडी में ना होने के बराबर 99% रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो साउंड वेव को मीडियम चेंज करना पसंद नहीं है। हाँ, सॉलिड की वेव सॉलिड में रहेगी, लिक्विड की वेव लिक्विड में रहेगी, उसका मोस्टली पोर्शन रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगा। पानी है ना, पानी के अंदर साउंड आएगी, 99.9% रिफ्लेक्ट हो जाएगी, बहुत कम बाहर पहुंचेगी। इसलिए हमें जो स्टोन की आवाज़ है बहुत कम बाहर आती है। हमारा हार्ट बीट बहुत जोर से धक धक कर रहा हो तो बाहर आवाज आ रही होती है, अदरवाइज हमें कान साथ लगाना पड़ता है, स्टेथोस्कोप लगाना पड़ता है। तो लिखिए रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव। तो क्या है जी, साउंड वेव रिफ्लेक्ट करती है। What is reflection? Bouncing back of wave. तो लिख लें bouncing back, reflection of sound is bouncing back of sound. और फिर sound waves are reflected from the hard surfaces, they obey the law of reflection, they are reflected from the hard surfaces. ये साउंड वेव आ रही है, ये वापस आ रही है, बहुत कम ट्रांसमिट हो रही है। ये ट्रांसमिटेड साउंड वेरी लेस, ज्यादातर क्या हो रही है? बाउंस बैक हो रही है, ज्यादातर बाउंस बैक हो रही है। ये इंसिडेंट साउंड, ये रिफ्लेक्टेड साउंड, ये ट्रांसमिटेड साउंड। जितना मीडियम हार्ड होगा, जितना मीडियम क्या होगा, हार्ड होगा, उतनी रिफ्लेक्शन ज्यादा होगी, ट्रांसमिशन कम होगी। इतनी डिटेल नहीं चाहिए बस। तो रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड क्या होता है? बाउंसिंग बैक ऑफ साउंड। और जब भी साउंड बाउंस बैक करती है, it obeys laws of reflection. Angle I is equal to angle R, angle of incidence is equal to angle of reflection. ये क्या है? Angle I, angle of incidence is equal to angle of reflection. यहाँ पे एंगल आई कैसे बनेगा? ये इंसिडेंट साउंड आ रही है, ये रिफ्लेक्टेड साउंड जा रही है, यहाँ पे नॉर्मल बनेगा यूँ करके, ये एंगल आई होगा और ये एंगल आर होगा। ये डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, बस ये लिखें, Sound waves obey laws of reflection. Angle I is equal to angle R, angle of incidence is equal to angle of reflection. हम पढ़ रहे हैं रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। आपने सुना हुआ रिफ्लेक्टेड साउंड को? एको, एको क्या होता है? रिफ्लेक्टेड साउंड। एको सुनी है ना, वो जो आपको लगता है कि आपकी नकल उतारा है दूर बैठा हुआ आपकी आवाज में, एको। हम पढ़ेंगे एको भी। अच्छा बेटा, अभी तक क्या पढ़ा है हमने? बाउंसिंग बैक ऑफ साउंड को बोलते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। जब भी साउंड रिफ्लेक्ट होती है, it is reflected from the hard surfaces. Hard surfaces ज्यादा रिफ्लेक्ट करती हैं, कम ट्रांसमिट करती हैं। सॉफ्ट सर्फेसेस ज्यादा एब्जॉर्ब कर लेती हैं, बहुत ही रेयर को रिफ्लेक्ट करती हैं। इसलिए हम बोलते हैं कि हार्ड सर्फेसेस से साउंड प्रॉपरली रिफ्लेक्ट होती है। और जब भी साउंड रिफ्लेक्ट होती है, angle I is equal to angle R, angle I और रिफ्लेक्टेड साउंड को हम एको कहते हैं। मैं लिखवाऊंगा अभी आपको। अब एक्सपेरिमेंट प्रूव करना है कि साउंड भी लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को ओबे करती है भी कि नहीं करती। तो experiment to verify the law of reflection, experiment to verify the law of reflection, experiment to verify the law of reflection. बेटा इस किस्म का एक्सपेरिमेंटल सेटअप चाहिए, ये बोर्ड चाहिए, हार्ड बोर्ड, एक पाइप है, ठीक है, ट्यूब है या ट्यूब्स, यहाँ पे वॉच रख दी, वॉच जो टिक टिक वाली वॉच होती है, यहाँ पे वॉच रख दी है, ये बोर्ड है और यहाँ पे एक और पाइप है, यहाँ पे कान, ऑब्जर्वर रहेगा, अपने कान रखाएगा, आवाज सुनेगा। तो साउंड वेव को चेक करने के लिए ये क्या कह रही हैं इब्राहिम?
Anyone who wants to understand more, if you are confused, go to physics simulation CK12. You can use the simulation there. Uh, by the way, sorry sir for my physical comments I did not in last class. Hope you will forgive me.
हाँ जी बेटा, सिमुलेशन देख के ज़्यादा समझ में आती है, सही कह रहे हो तुम।
अच्छा बेटा, सो ये बोर्ड है और यहाँ पे वॉच है, रिस्ट वॉच, ये पाइप रख दिया। कॉन्सेप्ट ये है कि बड़ी हल्की सी साउंड है, ये पाइप में जाएगी जाएगी जाएगी, रिफ्लेक्ट होके वापस आएगी। ये जो ट्यूब है ना, ये मूवेबल ट्यूब है, इसको हम मूव कर सकते हैं किसी भी एंगल पे। You can change the angle by moving the tube this angle, change कर सकते हैं। तो हमें क्या चाहिए? दो पाइप्स चाहिए, दो ट्यूब्स चाहिए, एक टिक टिक वाली वॉच चाहिए, ऑब्जर्वर चाहिए और रिफ्लेक्टर चाहिए। क्या करेंगे? इस तरह करेंगे जनाब। Experimental setup, hard plywood, cardboard tube, stop watch, tick tick वाली। अच्छा अजान हो रही है, इतनी देर में डायग्राम बना लो तुम। जज़ाकल्लाह, अजान खत्म हो गई। जी बेटा, ये क्या एक्सपेरिमेंटल सेटअप? असल में ये चीज़ थी, पीछे वाली डायग्राम देखो, ये कार्डबोर्ड है, ये ट्यूब है और यहाँ पे ये ट्यूब, ट्यूब पाइप लाइक चीज़ है। इसके यहाँ पे एक स्टॉप वॉच रख दी है, टिक टिक वाली जो साउंड होती है, बड़ी हल्की सी साउंड होती है, और इसको एक एंगल पे रख दी है और यहाँ पे इस ट्यूब है, इसका एंगल चेंज किया, इसको रोटेट किया यूं करके यूं करके यूं करके, कान लगा के ना इसको अपने कान के साथ एंगल चेंज किया यूं करके, हमने एंगल चेंज किया है। एक पर्टिकुलर एंगल पे आपको लाउडर आवाज़ आएगी, क्लियर आवाज़ आएगी। ये, ये साइड व्यू है, इसका टॉप व्यू देखिए, टॉप व्यू, ये टॉप व्यू है डायग्राम का, टॉप व्यू, ये ड्रॉ करना है आपने, टॉप व्यू ऊपर से देखें तो कार्डबोर्ड ये रिफ्लेक्ट करेगा साउंड को, बेसिकली ये रिफ्लेक्टर है, रिफ्लेक्टर, साउंड यहां से चलेगी, रिफ्लेक्ट होके इधर आएगी। तो जब पाइप किसी और पोजीशन पर होगा, ये वाला पाइप यहां पर होगा, ये वाला पाइप इस जगह पर होगा तो आपको आवाज़ नहीं आएगी, ये वाला पाइप इस जगह पर होगा तो आपको आवाज़ नहीं आएगी। जब ये इस एंगल पर होगा, इस पर्टिकुलर जगह पर होगा, और जब ये एंगल इसके इक्वल होगा तो यहां पे लाउडर साउंड आएगी ऑब्जर्वर को। तो हम क्या करेंगे बेटा, ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप करेंगे, इसको फिक्स कर देंगे, this is fixed, इसको फिक्स कर दिया, और this is rotated एक एंगल पे, एट ए पर्टिकुलर एंगल यहां पे आवाज आएगी, इसको क्लियर आवाज आएगी, क्लियर, क्लियर साउंड।
बस ये एंगल मेजर कर लें, आप देखेंगे जितना ये होगा उतना ही ये होगा। ये दरमियान में क्यों लगाया हुआ है सॉफ्ट बोर्ड? ताकि डायरेक्टली साउंड ना पहुंच जाए यहाँ तक। वैसे तो बहुत बहुत ही हल्की सी साउंड है, डायरेक्टली पहुंचेगी, लेकिन हमने जान के यूं लगा दिया बीच में ताकि डायरेक्टली साउंड ना आ जाए। तो इस एक्सपेरिमेंट से पता चलेगा कि साउंड रिफ्लेक्ट होती है और लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को ओबे करती है। क्या किया, दोबारा सुन लें। ये टॉप व्यू है, टॉप व्यू असल में क्या है डायग्राम का ये व्यू है। ये बोर्ड है, एक ट्यूब यहां लगाई हुई है, एक ट्यूब यहां लगी, जैसे ये बोर्ड है ना, रिफ्लेक्टर है, एक ट्यूब यूं रखी हुई है, यहां पे टिक टिक वॉच है, और इस साइड पे क्या है, ऑब्जर्वर का कान है और यूं घुमा रहा है, इस पाइप को यूं टर्न कर रहा है। जिस एंगल पे ये, ये साइड व्यू है, टॉप व्यू ये है, टॉप व्यू दरमियान में को लगा दिया ताकि डायरेक्टली साउंड ना आए, साउंड आएगी यूं रिफ्लेक्ट होगी यूं जाएगी, और आप देखेंगे ये एंगल इसके इक्वल होगा। तो sound wave law of reflection को ओबे करती है। ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप है, सिंपल डेमोन्स्ट्रेशन है। हार्ड प्लाईवुड क्या है, बेसिकली रिफ्लेक्टर। आप ये डायग्राम बनाएंगे, यहां पे स्टॉप वॉच जो टिक टिक करती है, यहां पे एक पाइप है, ये दरमियान में, दरमियान में क्या है, ये ऑब्स्टिकल है, सॉफ्ट वुड है, ताकि डायरेक्टली साउंड ऑब्जर्वर तक ना आ जाए। ये ऑब्जर्वर है प्यारा सा। तो क्या ये, ये क्या करेंगे इस ट्यूब का, ये ट्यूब वन तो फिक्स्ड है ना, ये ट्यूब वन कर लेते हैं। ट्यूब टू को क्या करेंगे, इसको रोटेट करेंगे at a particular angle, observer will hear a clear sound, will measure this angle, this angle and this angle will be equal. तो मैं आपको लिखवाने लगा हूं, जल्दी से लिखिए प्लीज। डायग्राम बना लिया, होप सो। ये ट्यूब वन कर लें, ये ट्यूब टू कर लें, लिखिए। Set up the apparatus as shown in figure. Set up the apparatus as shown in figure. Please लिखिए बेटा। Set up the apparatus as shown in figure. पहला point, set up the apparatus as shown in figure. Next point, bullet डाल के लिखिए, पैराग्राफ नहीं लिखना। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, डायग्राम बना चुके हैं आप लोग। लिखिए tube one is fixed, tube one is fixed. बेटा लिखिए please, tube one is fixed. Next point, tube two is rotated या turned Tube 2 is rotated or turned along with observer. Observer भी टर्न कर रहा है, साथ साथ कान अपना मूव कर रहा है। Tube 2 is rotated or turned along with observer. Tube 2 is rotated or turned along with observer until a clear reflected sound is heard by the observer. Until a clear reflected sound is observed, is heard by the observer. Until a clear reflected sound is heard by the observer. Tube 1 is fixed, पहला point. Tube 2 is rotated or turned along with observer until a clear reflected sound is heard by the observer. इसको घुमाते रहेंगे जब तक क्लियर आवाज नहीं आएगी। Now measure angle I and angle R, measure angle I and angle R, they will be equal. Measure angle I and R, they will be equal. तो प्रूव हो गया कि साउंड क्या करती है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को ओबे करती है। Angle I is equal to angle R, angle I is equal to angle R. Get it? अच्छा बेटा, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि वीडियो लैग हो रही होती है। आपको शायद स्कूल वालों ने कहा हुआ है कि आप जूम भी साथ ऑन रखा करें। जिन बच्चों की वीडियो लैग हो रही होती है वो जूम को ऑफ करके दोबारा आ जाया करें, क्योंकि दोनों चीज़ें चल रही होंगी तो ये स्लो हो सकता है। जूम भी चल रहा है लाइव और ये भी चल रहा है, इससे स्लो हो सकता है। तो प्लीज़ अगर आपकी लैग करती है, अगर लैग नहीं कर रही, सही चल रही है फिर तो ठीक है, लेकिन अगर वीडियो लैग कर रही है, आपको समझ में नहीं आ रहा तो मसला नहीं है। और परेशानी की बात नहीं है, जैसे ही स्कूल खुलेंगे ये तमाम वीडियोज़ रिकॉर्डेड हैं हमारे पास, हम आपके कंप्यूटर लैब में या वीडियो लेक्चर्स में रख देंगे, वहाँ पे आप रिवाइज़ कर सकते हैं। जिन बच्चों ने मिस किया हुआ है वो भी देख सकते हैं, तो परेशानी की बात नहीं है, हम हैं आपको समझाने के लिए, इंशाल्लाह आ जाएगा समझ में। ठीक है मेरा बेटा, तो जूम पे आ जाए जल्दी से।
Sir, repeat second point.
पहला पॉइंट तो ये था ना, set up the apparatus as shown in figure. दूसरा पॉइंट क्या था, ट्यूब वन इज फिक्स्ड। नो, दूसरी, तीसरा पॉइंट क्या था, tube two is rotated और turned along with the observer until a clear reflected sound is heard by the observer. Tube 2 को रोटेट करते जाएंगे जब तक क्लियर रिफ्लेक्टेड साउंड सुनेगा नहीं। फिर क्या करेंगे, measure angle I and angle R, they will be equal. इनको मेजर कर लें, ये इक्वल होंगे। ये बताया मैंने आपको। जल्दी से बेटा जूम पे आ जाए। Thank you.